इस बार वाले में नहीं क्योंकि अभी दूर आपने घर से अगली बारी का भी मौका मिलेगा तो फॉर शॉर तो दोस्तो यहाँ पर एल्विस भाई का वाल्ड कार्ड कंटरस्टेंट के तोर पर विनर बनने के बाद पहला इंटरव्यू हमारे सामने आ चुका है और उसमें एल्विस भाई ने कई मज़िदार बाते कई है जो कि आपका दिल जीत लेगा जी हैं दोस्तो यहाँ पर एल्विस भाई ने पहले तो सभी को धन्यवाद दिया जिन्नोंने की उनको सपोर्ट किया इतना प्यार दिया और इतने ज़दा वोट किये वहीं दोस्तो यहाँ पर लोगों ने यानि की जो इंट्रिवू लेने वाले मीडिया कर में थे उन्होंने एल्विस को सामने बताया कि आपको पता है आपको किस-किस का सपोर्ट मिला है इसमरती इरानी ने आपको सपोर्ट किया था यह सुनकर दोस्तो एल्विस भाई काफी हरान हो गए और उन्होंने इसमरती इरानी जी को भी थेंक्यू बोला इसके अलवाद आलिया बट का पर जब उनको बताया गया कि आलिया बट ने आपको सपोर्ट किया और आपके लिए बहुत अच्छे अच्छी बाते कही थी और वो सारी बाते बताई जो कि आलिया बट ने बताई थी और ये सुनकर दोस्तो यहाँ पर Elvis भाई काफी हरान हुए और उनको काफी खुशी मिली क्योंकि दोस्तो Alia Bhatt जो है वो Elvis भाई की फैवरेट है और वो उनका क्रश भी है और इसी वज़े से उन्होंने Alia Bhatt को भी साथ-साथ Thank You बोला वहीं दोस्तो दुरूव राठी के बारे में जब सवाल किया गया कि दुरूव राठी ने आपके लिए क्या-क्या बोला है इसके उपर यहाँ पर Elvis भाई ने ये जवाब दिया क्या रहे उसको छोड़ो ना यार वह फालतू का मुद्दा है उसके उपर में बात नहीं करूँगा जी हैं दोस्तो दुरूव राठी को इग्नोर कर दिया इसके लवा जब सल्मान खांस के बारे में पूछा गया कि आपने तो सल्मान को इतना बुरी तरीके से रोष्ट किया था उसके उपर आपके क्या खयाल है इस पर दोस्तो यहाँ पर एल्विस भाई बताते हैं कि सल्मान को रोष्ट किया वो मेरा पास्ट था है यार पास्ट वाली बातों को भूल जाईए अब नहीं सुरवात हो चुकी है नहीं रिस्ते बन चुके हैं खिर दोस्तो यहाँ पर एल्विस भाई ने तो वाके इंटर्विव के दोरान किसी की भी बुराई नहीं की और सभी के साथ अच्छा रिस्ता निवाया सभी के लिए अच्छे अच्छी बाते कही है फिलाल आपका क्या कहना है एल्विस भाई के एंटर्वीव पर अपनी राय है मैं कॉमेंट करके बताएं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मैं साथ बन रही है ताकि बिग बोस ते जोड़ी हर ख़वर आप तक पहुंचे सब से पहलें